Hello friends and Uttarakhand GK की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज uttarakhand GK की जो लेक्चर है उसका एट्थ भाग यानी एट्थ लेक्चर जो है आज हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। इससे पहले हमने लेक्चर वन से लेकर एट जो है हम पूरे के पूरे जो है uttarakhand history जो है अभी फोकस में कर कर जो है क्लासेस ले रहे हैं। तो uttarakhand की हिस्ट्री अगर आपको पढ़नी है तो ये आज एट लेक्चर जो है लास्ट लेक्चर होगा uttarakhand history की सीरीज में, जहाँ पे हमने लेक्चर वन में जो है एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी थी। उसके बाद लेक्चर टू थ्री फोर में जो हमारा मिडीवल कवर हुआ था, लेक्चर टू थ्री फोर में जो हमने मिडीवल हिस्ट्री पढ़ी, और जो है modern history of Uttarakhand जो है लेक्चर फाइव से जो है चलती आ रही है, fifth sixth and seventh, and this is our last lecture uttarakhand history के अंदर। ठीक है, अगर आपने जो है ये सीरीज नहीं देखी है और आप पहली बार जुड़ रहे हैं मेरे चैनल से, तो ये जो सीरीज है मैं uttarakhand GK की पूरी की पूरी जो है uttarakhand GK कवर कराने की जो है मेरी कोशिश चल रही है। और एग्जाम जो है uttarakhand के जितने भी विभिन्न विभिन्न प्रकार के एग्जाम्स है, चाहे वो uttarakhand का pcs का एग्जाम हो और चाहे वो uttarakhand ट्रिपल एस सी कोई भी एग्जाम होंगे जो जितने भी uttarakhand में आने वाले हैं अगले कुछ महीनों में, उन सभी में यह uttarakhand की जो है, अ, GK है ये वहाँ सभी एग्जाम्स में काम आएगी। और मेन बात क्या है कि these classes are in English. ठीक है, वैसे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट जो है इन क्लासेस को देख सकते हैं क्योंकि जो स्पीकिंग लैंग्वेज है वो हिंदी में यूज करता हूँ। ठीक है, बट जो मटेरियल है, जो कंटेंट है, that is in English medium. तो जितने भी इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनको जो है uttarakhand GK कॉम्प्रिहेंसिव वे में कवर करनी है, तो these are, these lectures are meant for you. ये लेक्चर्स आप ही के लिए बने हैं, इंग्लिश स्टूडेंट्स जितने भी हैं, तो ये सारी सीरीज आप देख सकते हैं, एक लेक्चर है। तो आज की सीरीज में जो है पॉपुलर मूवमेंट्स इन uttarakhand, जितने भी पॉपुलर मूवमेंट्स हैं uttarakhand के अंदर वो हम कवर करेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। ठीक है, मीडी, अ, मैंने आपको बताया modern history जो है लेक्चर फाइव से चल रही है, फाइव सिक्स सेवन एट। तो modern history अगर आपको uttarakhand की करनी है तो ये आप लेक्चर्स ले सकते हो। ठीक है, तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। Let's do the basics first of all. Uttarakhand pcs की प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज जो है हमारे चैनल पे चल रही है, जिसमें आपको दस फुल लेंथ टेस्ट मिल रहे हैं। ये टेस्ट सीरीज दोनों इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। ये पूरा का पूरा uttarakhand pcs पे पैटर्न पे अलाइंड है, जहाँ पे आपको हर एक क्वेश्चन पेपर में डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है मिलते हैं। आपके अलग से डाउट क्लियरिंग सेशन होते हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी क्वेश्चन में अटक जाते हैं या फिर कोई क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता है, कॉन्सेप्ट उसमें आपको क्लियर नहीं है, तो आपको जो है ये डाउट क्लियरिंग सेशन भी रखे जाते हैं। और सबसे मेन बात, इस टेस्ट सीरीज की जो प्राइस है ओनली थ्री हंड्रेड रुपीज है, बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट में रखी गई है, सो दैट जो है स्टूडेंट जो है मॉक टेस्ट देने में जो है सक्षम रहे। और अगर आप इस मॉक टेस्ट सीरीज में जो है एनरोल कराना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और आपको डिटेल्स आगे की दे दी जाएगी। तो ये तो था प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज की बात। नेक्स्ट जो है study material for uttarakhand pcs या फिर uttarakhand ट्रिपल एस सी एग्जाम्स के लिए।
हैंड रिटन नोट्स जो है, जो लेक्चर्स अभी मैं पढ़ा रहा हूँ उन सभी के जो है हैंड रिटन नोट्स आपको मिल जाएंगे uttarakhand history के। लेकिन ये नोट्स सिर्फ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है, सिर्फ इंग्लिश में नोट्स हैं, हिंदी में जो है नोट्स अभी अवेलेबल नहीं है। और साथ ही साथ जीएस के अगर आपको नोट्स चाहिए वो भी आपको मिल जाएंगे प्रत्येक सब्जेक्ट के, ईच सब्जेक्ट के, चाहे वो ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स कोई भी सब्जेक्ट हो, आपके जो है नोट्स मिलेंगे। और प्रीलिम्स एंड मेंस ओरिएंटेड दोनों के लिए जो आपके नोट्स यूजफुल होंगे। तो ये तो थी जो है प्रमोशन वाली बात। नेक्स्ट आज का जो मेन मुद्दा है पॉपुलर मूवमेंट्स इन uttarakhand, कौन कौन से पॉपुलर मूवमेंट रहे। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट मूवमेंट जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो है कुली बेगार मूवमेंट। अच्छा, इससे पहले लेक्चर्स में मैं ऑलरेडी uttarakhand का जो फ्रीडम स्ट्रगल है वो मैं सब कुछ जो है कवर करा चुका हूँ। जितनी भी क्लासेस हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जरूर दे दूंगा, अगर आपने नहीं देखी तो वहां पे जाके आप देख सकते हैं। बाकी मैंने अपने चैनल पे अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है uttarakhand GK के नाम से, जहां पे जितने भी uttarakhand GK की क्लास में लेता हूँ वहां पे जो है उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाती है। मेरे चैनल पे जाओगे तो वीडियो के, वीडियोस के साइड में जो ऑप्शन है वो प्लेलिस्ट का होता है, वहां पे आप, वहां पे आप uttarakhand GK के लेक्चर्स जाके देख सकते हो, ठीक है। और साथ ही स्टार्टिंग में बोल दूं कि अगर प्लीज अगर आपको लग रहा है कि ये सारा कंटेंट आपके काम, आपके काम का है और आपकी, आपको जो यूजफुल होगा एग्जाम क्लियर करने में, देन प्लीज सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को, एंड ऑल्सो लाइक बटन जरूर बता दे, दबा देना, सो दैट जो है मेरे को भी थोड़ी मोटिवेशन मिलती रहे कि आपको लोगों को ये कंटेंट मेरा पसंद आ रहा है, ठीक है। तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, कर देना। सो, अब शुरू करते हैं लेक्चर आज का, ठीक है। कुली बेगार मूवमेंट, ये मूवमेंट आपने कहीं ना कहीं देखा ही होगा और कहीं ना कहीं क्या एग्जाम में जो है काफी एग्जाम्स में ये पूछा गया है कि कुली बेगार मूवमेंट जो है बेसिकली इससे क्वेश्चन बनते हैं। तो आज की हम क्लास में देखेंगे कि ऐसे ही कुछ मूवमेंट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहला है कुली बेगार मूवमेंट। तो आइए जानते हैं इसके बारे में कि इसमें एक्चुअली हुआ क्या था। तो अंग्रेजी शासन काल में जो है अंग्रेज अधिकारी जो है क्या करते थे, अगर वो कहीं आने जाने के समय में उनका सामान जो है गांव वालों को ढोना पड़ता था, यानी जो वो लगेज कैरी करते थे, जो लगेज का जो लगेज होता था ब्रिटिशर्स का, उस लगेज को जो है गांव वालों को जो है ढोना पड़ता था। तो एक गांव वालों को उस सामान को दूसरे गांव तक पहुंचाना पड़ता था। तो इस प्रकार रास्ते में पड़ने वाले सभी गांव से यह बेगार ली जाती थी। मतलब बेगार का मतलब बेसिकली आप सर्विस समझो, तो एक तरह की यह सर्विस ली जाती थी और इस सर्विस को उनको कोई, कोई कॉस्ट नहीं देनी पड़ती थी। यानी इसका मतलब ये जो ये जो सर्विस थी that should be done at a free of cost, मतलब इसके कोई पैसे नहीं मिलते थे गांव वालों को, ठीक है। तो इसके लिए गांव के मुखिया के पास एक बेगार का रजिस्टर बाकायदा होता था। तो आपको एक रजिस्टर भी दिया गया था जिसमें जो है कौन से पर्टिकुलर विलेज को, कौन से पर्टिकुलर गांव को जो है ये बेगार जो है उस वक्त करनी है, तो उसका भी रिकॉर्ड मेंटेन होता था। तो इतने प्रोफेशनल लेवल पे जो है ये जो है चल रहा था। तो uttarakhand की जनता जो है इस कार्य को सम्मान के, इस, इस कार्य को सम्मान के विरुद्ध मानते हुए 1921 में जो है काफी जो है इसका जो है आक्रोश था uttarakhand के लोगों को, वो बढ़ चुका था, ठीक है। तो 1921 में काफी पूर्व से इस कुप्रथा के जो विरुद्ध आंदोलन जो है कर रहे थे, वो 1921 में जो है 1921 में वो अपने पीक पे हो गया, यानी जो प्रोटेस्ट चल रहे थे इस मूवमेंट को रोकने के लिए, वो 1921 में जो है बिल्कुल पीक पे चला गया।
तो ऐसा माना जाता है कि तेरह चौदह जनवरी 1921 को जो है बागेश्वर की जो सरयू के किनारे जो है उत्तर में उत्तरयाणी मेला लगा हुआ था। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, थर्टींथ एंड फोर्टीन जनवरी 2021, 21 को बेसिकली क्या बागेश्वर में, बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे, बागेश्वर में, बागेश्वर में सरयू नदी, सरयू नदी के किनारे यानी on the coast of Sarayu river, ठीक है, कौन सा मेला लगा हुआ था? उत्तर यानी मेला, उत्तर यानी फेयर, ये जो लगा हुआ था। तो इसमें जो है बद्रीदत्त पांडे जो कि बहुत बड़े नाम थे, हमने पिछले कुछ लेक्चर्स में उनके बारे में पढ़ा, हरगोविंद पंत, चिरंजी लाल, तो इन सब के लीडरशिप में अप्रोक्सीमेटली 40,000 जो है प्रोटेस्टर जो है इकट्ठा, इकट्ठा हुए थे, 40,000 से ज्यादा आंदोलनकारी जो है इकट्ठा हुए थे और उन्होंने बेगार ना देने का संकल्प लिया और बेगार रजिस्टर को सरयू नदियों में बहा दिया। तो इस तरह से जो उन्होंने प्रण लिया कि अब से हम जो है इस मूवमेंट, इस जो पर्टिकुलर जो सर्विस है ये हम ब्रिटिशर्स को नहीं देंगे, और उस दिन उन्होंने अपने आप से प्रॉमिस किया कि अब इस प्रथा को हम रोकेंगे, ठीक है। तो इस तरह से कुली बेगार जो मूवमेंट था वो चलाया गया। तो 1921 में जो है सारी घटनाएँ घटती हैं। 13-14 जनवरी, ये भी डेट एग्जाम में पूछ सकते हैं कि कौन सी पर्टिकुलर डेट को इतने सारे जो प्रोटेस्टर्स थे वो बागेश्वर में इकट्ठा हुए थे, या फिर ये लोकेशन भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, कौन सी रिवर के किनारे खड़े हुए थे, तो सरयू रिवर, और कौन सा मेला लगा हुआ था। तो ये सारी जो चीजें, तीन चार चीजें मैंने बताई, डेट, सिटी, रिवर और कौन सा फेयर और ईयर, तो ये सारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाती है। मूवमेंट क्या था, किस लिए था, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो इस प्रथा का जो है इस तरह से एंड हुआ। तो ये था हमारा कुली बेगार मूवमेंट। सेकंड मूवमेंट हम पढ़ेंगे, सेकंड मूवमेंट पढ़ेंगे Tehri state movement. Tehri state movement. मेरे पिछले लेक्चर्स में जब जो भी फ्रीडम स्ट्रगल रहा, आप एक बात नोटिस करना, मैंने पहले ही कहा था जो फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ Uttarakhand है वो मैं दो भाग में पढ़ाऊंगा। एक भाग ब्रिटिश टेरिटरी, जितने भी ब्रिटिश के अंदर जो है टेरिटरी आती थी उसमें किस तरह से फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था, तो मेरे पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको वो चीज पढ़ाई थी। आज के लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगा कि जो प्रिंसली स्टेट ऑफ टिहरी था उसमें जो है फ्रीडम स्ट्रगल जो है किस तरह से चला। तो इस तरह से इसको हम टिहरी स्टेट मूवमेंट भी बोलते हैं, बुक्स में जो है इस तरह से छपा हुआ है, इसलिए जो है क्लासीफाई किया हुआ है दो चीजों में, प्रिंसली टिहरी स्टेट। अब देखेंगे आज की इस क्लास में कि टिहरी स्टेट में किस तरह का मूवमेंट चला था। तो क्या हुआ, in the third decade of twentieth century Tehri के लोग जो है डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए मांग करना उन्होंने शुरू कर दिया। डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए, डेमोक्रेटिक मतलब डेमोक्रेसी उनको चाहिए थी, क्योंकि आपको पता है प्रिंसली स्टेट है, ठीक है, लेकिन उन टिहरी के राज्य में जितने भी लोग थे उन्होंने डेमोक्रेसी का नाम का जो डंडा था, जो ढोल था, वो बजाना शुरू कर दिया। तो डेमोक्रेसी सेटअप के लिए सबसे पहली मांग जो है उठती है नाइनटीन थर्टीज में, नाइनटीन थर्टीज में, नाइनटीन थर्टीज में। इसके बाद क्या होता है, 1939 में जो है बेसिकली देव सुमन, दौलत राम, नागेंद्र सकलानी एवं वीरचंद्र सिंह गढ़वाली के प्रयासों से प्रजामंडल की स्थापना होती है। तो अब इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कौन-कौन प्रजामंडल को एस्टैब्लिश करने में किस-किस जो है फ्रीडम फाइटर्स का हाथ था। प्रजामंडल बेसिकली क्या है, एक मूवमेंट था, एक मूवमेंट था जिसको जो है डेमोक्रेटिक सेटअप बनाने के लिए जो है एक तरह से जो है ऑर्गेनाइजेशन खोली गई, ठीक है। प्रजामंडल ये एक तरह से मूवमेंट था जिसको किसने फाउंड किया, मैंने बताया आपको देव सुमन, बहुत बड़ा नाम है uttarakhand history में, देव सुमन। उसके बाद दौलत राम, दौलत राम, नागेंद्र सकलानी, नागेंद्र सकलानी एंड वीरचंद्र गढ़वाली। अब वीरचंद्र गढ़वाली के बारे में हमने जो अपनी सारी क्लासेस में जो modern history class हुई थी, पेशावर कांड जो हुआ था, वहां पे हमने पढ़ा था कि इन्होंने जो है कौन सा जो है आ, कौन से मूवमेंट में जो है ये जो है इंक्लूड थे और कहाँ से जो है इनको पॉपुलैरिटी मिली, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है। तो प्रजामंडल की स्थापना होती है 1939 में, 1939 में जो है स्थापना होती है। इन सभी के प्रयासों से जो प्रजामंडल की स्थापना हुई। इससे बेसिकली क्या हुआ कि जो है एक मास मूवमेंट स्टार्ट हुआ, मास मूवमेंट स्टार्ट हुआ, मास मूवमेंट स्टार्ट हुआ टिहरी के अंदर। मास मूवमेंट यानी लोगों के द्वारा किया गया मूवमेंट, लोगों के द्वारा गया मूवमेंट जो है स्टार्ट हुआ। अब देव सु-, देव सुमन जो थे इस जन आंदोलन का जो है बहुत अच्छे से बहुत बढ़ चढ़कर जो है लीडरशिप की उनकी जो क्वालिटीज थी उन्होंने जो है पूरी यूज की और देव सुमन जी जो है इसमें इस मूवमेंट में काफी बढ़ चढ़कर जो है उन्होंने हिस्सा लिया, देव सुमन जी ने, ठीक है। अब क्या होता है, सुमन जी को गिरफ्तार करके जो है जेल में डाल दिया, बिकॉज वो जब आंदोलन कर रहे थे तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, उनको गिरफ्तार किया और उनको जेल में डाल दिया। मई 1944 में, मई 1944 में क्या होता है, वे अनिश्चित कालीन भूख हड़ताल पर बैठ गए, यानी अनएंडेड मूवमेंट, अनएंडेड हंगर स्ट्राइक, जो खत-, कभी खत्म ना होने वाली। खत्म कब होगी, जब उनकी डिमांड्स को जो है फुलफिल किया जाएगा। तो वो हंगर स्ट्राइक पे बैठ गए जब वो जेल में थे, हंगर स्ट्राइक पे, ठीक है। मई 1944 इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और 25 जुलाई को, 25, 25 जुलाई 1944 को उनकी जो है डेथ होती है आफ्टर 84 डेज ऑफ हंगर स्ट्राइक यानी 84 दिन तक जो है वो भूखे रहे, उन्होंने हंगर स्ट्राइक की और लास्ट ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई 1944 को जो है उनका देहांत हो गया, वो जो है शहीद हो गए। तो इस तरह से जो है देव सुमन जो है हमारी uttarakhand history में बहुत बड़ा नाम है और ये कौन से मूवमेंट से एसोसिएटेड है ये भी हमने देख लिया, प्रजामंडल, प्रजामंडल रेवोल्यूशन बोलते हैं इसको भी, ठीक है। तो क्या था ये बेसिकली कि टिहरी स्टेट में जो है डेमोक्रेटिक सेटअप करने के लिए जो लोगों की मांग थी उसको जो है फॉर्मलाइज किया था, उसको जो है इंस्टीट्यूशनलाइज किया था प्रजामंडल के रूप में। तो प्रजामंडल में देव सुमन ने काफी लीडरशिप आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और उनको ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार किया और वो जो है हंगर स्ट्राइक पे बैठे ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई 1944 को वो शहीद हो गए after 84 days of hunger strike. तो इस तरह से जो है देव सुमन जो है शहीद होते हैं। उसके बाद क्या होता है, देव सुमन की मृत्यु के बाद आंदोलन की जो है जो बागडोर थी वो जो है दौलत राम, दौलत राम, भोलूराम, भोलूराम नौटियाल, नौटियाल तथा नागेंद्र सकलानी, इन तीनों के हाथ में जो है इसकी बागडोर आ गई अब, नागेंद्र सकलानी। तो भारत के स्वतंत्र होते ही टिहरी के एक सकलाना करके जो है राज्य के अंदर जो है सकलाना एरिया में अब जो है भारत जो है आजाद हो चुका है, इंडिया जो इंडिपेंडेंट हो चुका है। टिहरी के लोगों ने अब बोला कि अब तो हमको जो है डेमोक्रेटिक सेटअप चाहिए ही चाहिए, क्योंकि जो है आपको पता है जब 1947 में इंडिया जब इंडिपेंडेंस हुआ था, इंडिपेंडेंट हुआ था, तो स्टेट्स को तीन ऑप्शन मिले थे, या तो इंडिया के साथ आ जाओ, या फिर पाकिस्तान के साथ आ जाओ, या फिर जितने भी प्रिंसली स्टेट थे, जितने भी प्रिंसली स्टेट थे उनके पास तीन ऑप्शन था, ठीक है, या फिर वो इंडिपेंडेंट रहे, या फिर वो इंडिपेंडेंट रहे। तो शुरुआती कुछ दिनों में टिहरी ने जो है इंडिपेंडेंट रहने की जो है एक तरह से मन बना लिया था। जो टिहरी के जो लास्ट रूलर थे मानवेंद्र शाह, मानवेंद्र शाह जो टिहरी के लास्ट रूलर थे, उन्होंने जो है एक तरह से इंडिपेंडेंट रहने का मन बना लिया था। लेकिन जो है स्टेट के अं-, टिहरी स्टेट के अंदर एक पहले से मूवमेंट चल रहा था 1930 से कि हमको जो है डेमोक्रेटिक सेटअप चाहिए, डेमोक्रेसी चाहिए टिहरी राज्य के अंदर। तो इसके बैकग्राउंड में इसका जो है अब गुस्सा जो है पूरा का पूरा पीक लेवल पे कब चला गया, जब 1947 में जो है इंडिया जो है इंडिपेंडेंट हो जाता है। तो 1948 में, ठीक है, तो इसका जो है एक, अ, पहली मास मूवमेंट स्टार्ट हुआ। उसके बाद जनवरी 1948 में, जनवरी 1948 में कीर्तिनगर आंदोलन में जो है पूरा का पूरा गेम बदल दिया। कीर्तिनगर आंदोलन, कीर्तिनगर आंदोलन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से again important, Kirtinagar movement, Kirtinagar movement, ठीक है। कीर्तिनगर आंदोलन ने जो है पूरा का पूरा, अ, गेम पलट दिया और इस आंदोलन में जो है मोलू राम भरदारी और नागेंद्र सकलानी जो है शहीद हो गए। अगर एग्जाम में आता है, आता है ये क्वेश्चन जिस तरह से पूछे गए हैं, मोलू राम, Moluram Bhardari Moluram Bhardari and Nagendra Saklani, Moluram Bhardari and Nagendra Saklani जो है ये शहीद हो गए, भरदारी एंड नागेंद्र सकलानी ये शहीद हो जाते हैं। तो अब एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि कौन से मूवमेंट में जो है मोलूराम या फिर नरेंद्र सकलानी की जो है वो कौन से मूवमेंट से या फिर कौन से आंदोलन से जो है वो शहीद हुए थे, किस आंदोलन की वजह से शहीद हुए थे, ठीक है। ब्रॉडर उनका ऑब्जेक्टिव क्या था, टिहरी राज्य में डेमोक्रेटिक सेटअप लाना, ये उनका ब्रॉडर ऑब्जेक्टिव था। लेकिन एक पर्टिकुलर मूवमेंट जो है हिस्ट्री में लिखा हुआ है वो है कीर्तिनगर मूवमेंट, कीर्तिनगर आंदोलन, ठीक है, प्रोटेस्ट ऑफ कीर्तिनगर। तो ये जो है इसका आंसर होगा अगर क्वेश्चन इस तरह से आता है कि नागेंद्र सकलानी और मोलूराम भरदारी कौन से आंदोलन की वजह से जो है शहीद हुए थे, तो कीर्तिनगर आंदोलन उसका आंसर होगा। और ये जो है जनवरी 1948 में जो है आंदोलन चला था। ओके, अब जो है दो आ, हमारे फ्रीडम फाइटर्स भी जो है शहीद हो जाते हैं। और लास्ट में क्या होता है, लास्ट में राजा जो मानवेंद्र शाह थे, जो मैंने आपको पहले ही बताया, Manvendra Shah was the last ruler of Pawar dynasty in Tehri Garhwal. Manvendra Shah, ये हमने पहली क्लासेस में भी पढ़ा है। उन्होंने जो है 1949 में जो है 1949 में जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे जो है साइन किया, मतलब उन्होंने जो है अपना हाँ अपने जो है एक्सेप्ट किया कि हम जो है इंडिया के साथ जो है मर्ज हो जाएंगे। और फाइनली फर्स्ट अगस्त 1949, 1949 में टिहरी राज्य जो है यूनाइटेड प्रोविंस यानी यूपी के साथ जो है मर्ज हो जाता है, यानी इंडिया के साथ जो है मर्ज हो जाता है, ठीक है, फर्स्ट अगस्त 1949। ये एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्वेश्चन पेपर में आ चुकी है, बहुत एग्जाम्स में आ चुकी है। सीधा पूछ लेते हैं कि कौन सी तारीख को टिहरी जो है इंडिया के साथ मर्ज हुआ था, तो फर्स्ट अगस्त 1949, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना अच्छे से। तो इस तरह से जो है टिहरी स्टेट के अंदर जो है एक डेमोक्रेटिक सेटअप की स्थापना हुई, डेमोक्रेटिक की स्थापना हुई, जो कि 1930 से जो मूवमेंट स्टार्ट हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंट इस चीज में मूवमेंट कौन सा है, प्रजामंडल, प्रजामंडल, प्रजामंडल सबसे इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है, ठीक है। एक तरह से जो है ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था प्रजामंडल, ऑर्गेनाइजेशन बोलूंगा मैं इसको मैं, ठीक है, मूवमेंट नहीं ऑर्गेनाइजेशन था ये, ठीक है, जिसको जो है अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा किस किस ने जो है स्टार्ट किया, नागेंद्र सकलानी, भोलूराम नौटियाल, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, प्रजामंडल की जो है इसने स्थापना की, देवसुमन, और देवसुमन भी किस तरह से जो है शहीद होते हैं एक जेल में जाकर, कौन सी डेट को हुए थे वो भी इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई 1954 को हुए थे, वो भी इंपॉर्टेंट है, कितने दिनों की भूख हड़ताल उन्होंने की थी, 84 डेज की की थी। तो ये सारे फैक्ट्स जो है, आपका जो पेपर है वो बहुत फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो है पूछता है, तो ये फैक्ट जो है, इस यही फैक्ट जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इसलिए, ठीक है। तो जो है इस तरह से टिहरी मूवमेंट भी जो है स्टार्ट हो गया और खत्म हो जाता है, और एंड में जो है टिहरी स्टेट जो है मर्ज हो जाता है। नेक्स्ट मूवमेंट हम पढ़ेंगे डोलापाल मूवमेंट।
डोला पाल मूवमेंट। अब इस मूवमेंट में बेसिकली क्या हुआ, ऐसी प्रथा थी पहले कि जितने भी दलित, दलित थे Uttarakhand के, उनको जो है डोला पालकी यूज करने की परमिशन नहीं थी। डोला पालकी मतलब जो शादी में जो है जब विदाई होती है तो जिस पालकी में जो है दुल्हन जाती है, ठीक है, उस पालकी को यूज करना जो है अलाउड नहीं था दलित्स को, ठीक है। तो इस मूवमेंट, इसके अगेंस्ट जो है इस social practice, social evil practice के लिए जो है एक मूवमेंट चला गया जिसका नाम है डोला पाल मूवमेंट, ठीक है। इस मूवमेंट को स्टॉप कर, मतलब रोकने के लिए सबसे बड़ा नाम जो है सामने आता है वो है जयानंद, जयानंद भारतीय। एग्जाम में सीधा आ जाएगा, डोला पाल मूवमेंट जो है किसने जो है किस के खिलाफ जो है मूवमेंट किसने चलाया था, तो जयानंद भारतीय वो नाम है जिन्होंने जो है मूवमेंट चलाया था। कब? 1930 में, 1930 में। तो उन्होंने एक कैंपेन स्टार्ट की कि इस प्रैक्टिस को, इस जो है रिचुअल को जो है उन्होंने एलिमिनेट करना है सोसाइटी से, ठीक है। और इस तरह से जो है उन्होंने जो है इस मूवमेंट को रुकवाया। तो ये इकलौता नाम है जो इस मूवमेंट से इंपॉर्टेंट है। एक चीज और क्या पता पूछ लें कि हरिप्रसाद थे, हरिप्रसाद जिन्होंने 1912 में जो है दलित्स को एक नाम दिया था, Uttarakhand स्टेट के जितने भी दलित्स थे, ठीक है, हमारे राज्य में जितने भी दलित्स थे उनको एक नाम दिया था, वो नाम था शिल्पकर। तो एग्जाम में सीधा आ सकता है कि Shilpkar is related to what, Shilpkar जो है किससे संबंधित है। तो ये जो है एक दलित्स को नाम दिया गया था, दलित्स ऑफ Uttarakhand, और ये किसने नाम दिया था? हरिप्रसाद ने 1911 में। तो ये भी एक मूवमेंट था जिसमें जो है अलग-अलग जो भी एक सोशल प्रैक्टिस थी उसको जो है एंड किया गया। Next movement and the last movement, fourth, Tilari कांड। तिलारी कांड, इसको जो है रेवाई कांड भी बोलते हैं, रेवाई कांड भी बोलते हैं इसको, तिलारी कांड या फिर रवई कांड। <clears throat> अब इस, इस आंदोलन में जो है हम देखेंगे तो 1930 में जो है रवाई जो है एक गांव है, रवाई एक गांव है जो कि तोस विलेज में पड़ता है। रवाई एक गांव है जो कि तोस विलेज में पड़ता है, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ, लोग जो है तिलारी ग्राउंड में गैदर होते हैं। तिलारी जो है बेसिकली ग्राउंड है, तिलारी ग्राउंड में जो है, आ, गैदर होते हैं। ये बेसिकली एक मूवमेंट नहीं है, प्रोटेस्ट नहीं है, ये एक इवेंट है modern history of Uttarakhand में, ठीक है। पहले क्लियर कर देता हूँ, तिलारी कांड जो है ये कोई मूवमेंट नहीं है, कोई प्रोटेस्ट नहीं है, ये एक <coughs> पार्ट है modern history of Uttarakhand का, ठीक है। 1930 में, 1930s में, 1930 में रवाई एक गांव है जो कि तोंस विलेज के पास, तोंस नदी के किनारे बसा हुआ है, तोंस वैली के में, जो कि तोंस वैली में है, तोंस वैली में है। वहां पे क्या हुआ, तिलारी ग्राउंड में जो है लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू किया। अगेंस्ट व्हाट, किसके विरुद्ध? Forest policy.
forest policy of the state, ठीक है, क्योंकि जिस जिस फॉरेस्ट पॉलिसी के कारण जो है उनके जो लोकल लोग थे उनके फॉरेस्ट राइट्स को जो है छीन लिया गया था। तो इसके विरुद्ध जो है फॉरेस्ट पॉलिसी जो स्टेट ने उस वक्त अपनाई थी उसको प्रोटेस्ट करने के लिए जो है लोग इकट्ठा हुए थे, तिलारी ग्राउंड में इकट्ठा हुए थे। रवाई जो है विलेज था जो कि टोंस वैली में पड़ता है, नाइनटीन थर्टीज में हुआ था। तो अब ये क्या होता है तिलारी कांड में, under the order of Dewan Chakradhar Juyal, इनके ऑर्डर से दीवान चक्रधार जुयाल, ठीक है, इनके ऑर्डर से लोगों के ऊपर जो है गोलियाँ बरसाई गई, ठीक है, पुलिस वालों ने जो है गोलियाँ बरसाई और जो है काफी लोगों की जान गई, निहत्थे लोगों पर जो है गोलियाँ बरसाई गई। और जब निहत्थे लोगों पर गोलियाँ बरसाई जाती हैं तो आपको सबसे मेजर जो इवेंट हुआ हमारी मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया में, वो कांड आपको याद आएगा, वो कांड है जलियांवाला बाग, जलियांवाला, जलियांवाला बाग मैसेकेयर, ठीक है, वो कांड है जलियांवाला बाग मैसेकेयर, ठीक है। और इस कांड को जलियांवाला बाग ऑफ जलियांवाला बाग ऑफ uttarakhand भी कहा जाता है, ठीक है। तो तिलारी कांड टिहरी राज्य में एक बहुत ही काला दिन था, ठीक है, काला दिन था। और ये कांड होता है 1930 में। जलियांवाला बाग ऑफ uttarakhand जो है अगर एग्जाम में आता है कि किसको बोला जाता है तो वो होगा तिलारी कांड, क्योंकि यहाँ पे लोग जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे forest policy of the state के अगेंस्ट, ठीक है। और यहाँ पे निहत्थे लोगों के ऊपर जो है गोलियाँ चलाई गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा। और कौन उनको कमांड कर रहा था, जैसे जनरल और डायर जो है उस वक्त कमांड कर रहे थे, और इस वक्त जो है कमांड कर रहे थे दीवान चक्रधार जुयाल, ठीक है। सेम चीज 1930 में होती पेशावर में, जहाँ से जो है हीरो बन के आते हैं च-, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है। उन्होंने जो है उस पेशावर कांड में जो है गोली चलाने से मना कर दिया था, इसलिए जो है उनको जो है इतना सर्व-, सर्वोच्च सम्मान मिला। लेकिन जो है ये कांड जो है हुआ और इनको इनके ऑर्डर्स के थ्रू हुआ, तो बेसिकली हमारे लिए तो जो है ये विलन ही साबित होंगे हमारी हिस्ट्री में, इंडिया की हिस्ट्री में। दीवान चक्रधर जुयाल जो है एक बहुत बड़े विलन रहे और जिनके कारण जो है इतना बड़ा हादसा हुआ, इतना बड़ा इवेंट हुआ। तो ये तीन चार इवेंट्स थे जो मॉडर्न हिस्ट्री में जो है हमने कवर की, उसमें जो है रह गए थे, और ये ही ऐसी जो है चीज़ें मेरे हिसाब से जो है इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज की क्लास में जो है हमने ये मूवमेंट्स करने थे and we have done it. So अब जो है नेक्स्ट क्लास आएगी वो uttarakhand history की नहीं आएगी, वो uttarakhand ज्योग्राफी की आएगी। हम अगली क्लास से uttarakhand ज्योग्राफी स्टार्ट कर देंगे। uttarakhand history समाप्त हो चुकी है, आपको हर एक लेक्चर देखना है। एंशिएंट भी कवर कर दी मैंने, मिडीवल भी कवर कर दी, और आज के लेक्चर के जो है खत्म होने के बाद जो है हमने मॉडर्न हिस्ट्री भी ऑफ uttarakhand भी खत्म कर दी, मॉडर्न भी खत्म कर दी। अब इन तीनों के हैंड रिटन नोट्स भी अवेलेबल हैं। नंबर जो है आपको पता ही है, 8742930164, इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना है। और आपको अगर नोट्स चाहिए तो एंशिएंट के बहुत ही कम प्राइस पे नाइन बीस रुपये में एंशिएंट के नोट है आपको, मिडिवल हिस्ट्री के ओनली थर्टी रुपीज़ के नोट है और मॉडर्न के भी थर्टी रुपीज़ के नोट है, ठीक है। तो इन टोटल आपको uttarakhand history का नोट जो है एटी रुपीज़ में मिल जाएंगे, ठीक है। तो मेरी साइड से I have done my part, lectures मैंने अपलोड कर दिए हैं uttarakhand history से। अब नेक्स्ट जो है अब बारी आएगी uttarakhand ज्योग्राफी की, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर से शुरू कर देंगे uttarakhand ज्योग्राफी। अब जो है चीज़ें जो है फटाफट हो जाएंगी, बिकॉज मेजर जो पार्ट है, मेजर जो, अ, बर्डन था वो uttarakhand history की साइड से था, क्योंकि हिस्ट्री जो है काफ़ी बड़ी थी हमारी as compare to uttarakhand history जो है, uttarakhand ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स जितनी बनेगी वो काफ़ी कम है as compare to uttarakhand history. तो ठीक है, अब जो है क्लासेस जो है फटाफट हो जाएंगे और इस तरह से हमारा uttarakhand GK जो है समाप्त हो जाएगा। तो I, I hope you are liking these videos, और अगर लाइक कर रहे हो तो लाइक का बटन भी जो नीचे आ रहा है उसको दबा देना। एंड अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, बिकॉज स्टिल मेरे 36% व्यूअर्स ऐसे हैं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पता नहीं इतनी दुश्मनी क्यों है उनको मेरे से। अगर आपको, आप लेक्चर्स देख भी रहे हैं और पसंद भी कर रहे हैं तो उसको एक्सप्रेस भी करो, ताकि मुझे भी थोड़ा अच्छा लगे और मेरे को भी मोटिवेशन मिले कि मैं भी जो है अच्छे से लेक्चर जो है आगे बनाऊं और जल्दी जल्दी से अपलोड कर दूं, सो दैट जो है आपकी प्रिपरेशन जो है ऑन टाइम खत्म हो जाए, ठीक है। तो let's end this video here only and subscribe कर देना अगर सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो अच्छी लग रही है तो ही करना। और टेलीग्राम चैनल का मैंने स्टार्टिंग में वो, अ, लिंक और दे दिया था, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और जितनी भी uttarakhand GK की वीडियोस है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही साथ uttarakhand GK की प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है मैंने, जो कि मैंने बोल दिया कि जितने भी वीडियोस आ चुकी हैं वो सारी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, तो इसका भी मैं लिंक दे दूंगा वहाँ पे, तो उस लिंक कवर करके जो है आपको सारी वीडियोस कवर हो जाएंगी। तो सब्सक्राइब, लाइक कर देना। This is my channel name, Telegram channel join कर लेना। All the formalities are done, lecture is done. So see you in the next video, till then take care.